दोस्तों तो आज अपन बात करेंगे computer में dos के बारे में। dos का मतलब होता है disk operating system. तो इस बारे में पूरी चर्चा करेंगे और इस वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि आपको इसमें बहुत सी जानकारी मिलेंगी। दोस्तों इसी के साथ साथ मैंने computer से रिलेटेड, ग्रामीण अर्थव्यवस्था से रिलेटेड, पंचायती राज से रिलेटेड, hindi से रिलेटेड, सामान्य ज्ञान से रिलेटेड बहुत से वीडियो बना रखे हैं। आप प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाके उनको सभी को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टडी गुरुजी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और यदि आपको कोई क्वेरी या प्रॉब्लम या सुझाव देना हो तो आप व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से दे सकते हैं। तो दोस्तों आज अपन चर्चा करेंगे dos के बारे में। dos के बारे में आप चर्चा करते हैं। dos, इसका पूरा नाम क्या है? disk operating system है। यह एक system software है जो हार्डवेयर और software के बीच काय का काम करता है? इंटरफेस का काम करता है। दोस्तों ऑप्शन में कैसे आ, आ सकता है कि dos कैसा software है, system software है, एप्लीकेशन software है, तो अपन को क्या लगाना है? system software पे क्लिक करना है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि यह यूज़र और computer के बीच क्या करता है? इंटरफेस का काम करता है। यानी जो यूज़र है और computer है, इन दोनों के बीच इंटरफेस का काम dos करता है। dos सिंगल यूज़र व सिंगल टास्किंग operating system है। अब ये क्या चीज़ है? इसका मतलब यह है कि dos को एक समय पे सिंगल यूज़र ही एग्जीक्यूट कर सकता है और सिंगल टास्किंग जो dos होता है वो एक समय पे एक ही टास्क को पूरा कर सकता है, यानी एक ही काम कर सकता है। जबकि जो linux operating system है वो मल्टी यूज़र होता है और मल्टीटास्किंग मल्टीटास्किंग operating system होता है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब नेक्स्ट, यह दो वर्जन में अवेलेबल है। पहला है ms-dos और दूसरा क्या हो जाएगा? पी सी DOS हो जाएगा। अब चर्चा कर लेते हैं इन दोनों के बारे बारे में थोड़ी थोड़ी। पहला है ms-dos, इसे microsoft के द्वारा बनाया गया है, जबकि जो पी सी DOS है यह personal computer disk operating system है जिसे IBM के द्वारा बनाया गया है। ये इंपॉर्टेंट है बहुत। नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए dos कैरेक्टर यूजर इंटरफेस होता है। अब ये क्या चीज़ है? कैरेक्टर यूजर इंटरफेस का मतलब होता है कि यूजर के द्वारा जो कैरेक्टर दिए गए हैं उस अनुसार ये क्या करेगा? इंटरफेस करेगा। तो dos कैसा है? कैरेक्टर यूजर इंटरफेस होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए dos में दो प्रकार की command होती है। पहली हो जाएगी इंटरनल command और दूसरी हो जाएगी एक्सटर्नल command. अब दोस्तों पहले अपन चर्चा करेंगे इंटरनल command के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब देखिए इंटरनल command, इंटरनल command वे command होती हैं जिन्हें operating system बूटिंग के दौरान स्वयं एग्जीक्यूट करता है। यानी जो operating system है, जो बूटिंग की क्रिया होती है उसके दौरान ये स्वयं एग्जीक्यूट कर ले, उन्हें अपन क्या कहते हैं? इंटरनल command कहते हैं। तो इंटरनल command में पहली है CLS command. इस command का यूज स्क्रीन को क्लियर करने के लिए किया जाता है। दोस्तों मैं अभी आपको बताऊंगा ms-dos में थोड़े एग्जाम्पल के माध्यम से कि ये CLS command का कैसे यूज होता है। dos में आप जैसे भी जितना भी अपना काम कर लेंगे उसके बाद CLS command का जैसे यूज करेंगे तो पूरी स्क्रीन dos की क्या हो जाएगी? क्लियर हो जाएगी।
नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए डेट command, इस command का यूज system की डेट को डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। तो जैसे ही आप डेट यूज़ करेंगे डेट command का, तो जो, जो system में डेट डली होगी वो उस अनुसार डेट डिस्प्ले हो जाएगी। नेक्स्ट दोस्तों, टाइम command, इस command का यूज़ system में वर्तमान समय को डिस्प्ले करने के लिए किया जाता है। तो टाइम के अनुसार टाइम हो जाएगा और डेट के अनुसार डेट हो जाएगा, और आप इस अनुसार डेट और टाइम को उस command के अनुसार बदल भी सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए वर्जन command, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस command का यूज operating system का वर्जन देखने के लिए किया जाता है, यानी जैसे ही आप VER command का यूज करेंगे तो वो उस अनुसार अपन इस computer का जो भी computer में वर्जन डला है उस अनुसार आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, dir command, ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस command का यूज डायरेक्टरी यानी फोल्डर में उपस्थित फाइल और सब डायरेक्टरी की लिस्ट को देखने के लिए किया जाता है। दोस्तों अब ये डायरेक्टरी क्या होती है? डायरेक्टरी आप ऐसे समझिए कि कोई फोल्डर है। फोल्डर क्या होता है? फोल्डर होता है फाइल्स का समूह। फोल्डर क्या होता है? फाइल्स का समूह होता है। अब छोटी छोटी फाइल्स वगैरह, उन फाइल्स का समूह क्या कहलाएगा? फोल्डर कहलाएगा। और फोल्डर को अपन dos की भाषा में क्या कहते हैं? डायरेक्टरी कहते हैं। तो इसीलिए मैंने ब्रैकेट में भी आपको समझने के लिए लिख दिया। तो क्या डायरेक्टरी का मतलब क्या होता है? फोल्डर। और फोल्डर क्या होता है? फाइल्स का समूह होता है। तो dir command का यूज आ गया। जैसे ही आप dir command का यूज करेंगे आपके सामने सारी डायरेक्टरी यानी जितने भी फोल्डर्स हैं वो उस अनुसार खुल जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों, कॉपी command, इस command का यूज फाइल को कॉपी करने के लिए किया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट दोस्तों, टाइप command, इस command का यूज किसी भी फाइल के कंटेंट यानी जितना भी जो मैटर वगैरह लिखा है उसको देखने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, VOL command, इस command का यूज डिस्क के वॉल्यूम लेवल या सीरियल नंबर को देखने के लिए किया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, सीरियल नंबर को देखने के लिए काय का किस command का यूज़ किया जाता है? तो इस command का यूज़ किया जाता है। इस अनुसार ये पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट दोस्तों, प्रॉम्प्ट command, इस command का यूज इस command का यूज प्रॉम्प्ट यानी स्क्रीन को बदलने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, ECHO command, इस command का यूज मैसेज को, जो मैसेज वगैरह है उसको प्रिंट करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, पाथ command, इस command का यूज किसी भी डायरेक्टरी या फाइल का पाथ देने के लिए किया जाता है। यानी कोई भी डायरेक्टरी है या फाइल है उसका पाथ देने के लिए किस command का यूज़ किया जाता है? पाथ command का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, M K D I R command या एम डी command, यानी एम के यानी मेक, डी I R यानी डायरेक्टरी, मेक डायरेक्टरी यानी डायरेक्टरी को बनाना। इस command का यूज न्यू डायरेक्टरी को बनाने के लिए किया जाता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
इसको आप याद जरूर रखें। नेक्स्ट दोस्तों, R M D I R command यानी आर डी command, इस command का यूज डायरेक्टरी को रिमूव करने के लिए किया जाता है। तो जैसे ही आप dos में आर डी डालेंगे और जो भी आपकी डायरेक्टरी है उसका नाम डाल दीजिए तो वो डायरेक्टरी क्या हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी। और क्वेश्चन पेपर में कैसे पूछेगा कि इस command का क्या यूज होता है, डायरेक्टरी को रिमूव करने के लिए, कॉपी करने के लिए, इस अनुसार आप उस अनुसार ऑप्शन को कर पाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए C H D I R command, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सी एच यानी चेंज, डी I R यानी डायरेक्टरी। तो cd command, इस command का यूज डायरेक्टरी को चेंज करने के लिए किया जाता है या एक डायरेक्टरी से दूसरी डायरेक्टरी में जाने के लिए किया जाता है। तो जैसे ही आप लिखेंगे cd command लिखेंगे और उसका नाम लिखेंगे डायरेक्टरी का, तो आप उस अनुसार दूसरी डायरेक्टरी में पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट है C D dot dot, most important है, प्रेजेंट डायरेक्टरी से बाहर आने के लिए किया जाता है। तो मान लीजिए बहुत सी डायरेक्टरी खुली हुई है और जो लास्ट डायरेक्टरी है उसके आगे आप लिखते हैं सी डी डॉट डॉट, तो जो प्रेजेंट डायरेक्टरी है वो उस डायरेक्टरी से आप बाहर आ जाएंगे और दूसरी डायरेक्टरी में पहुंच जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए डिलीट या इरेज command, इस command का यूज एक या एक से अधिक फाइल या डायरेक्टरी को डिलीट करने के लिए किया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों, रीनेम command, इस command का यूज रीनेम करने के लिए किया जाता है, ये तो आसान भी है, रीनेम यानी नाम चेंज करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, पॉज command, इस command का यूज बैच फाइल्स की प्रोसेसिंग को स्थायी रूप से रोकने के लिए किया जाता है, यानी जो बैच फाइल्स वगैरह होती है उनकी प्रोसेसिंग को स्थायी रूप से रोकने के लिए किया जाता है। अब बैच फाइल क्या होती है, बैच, बैच फाइल्स को आप समझ सकते हैं, कोई भी टेक्स्ट फाइल्स वगैरह है या command, जितनी भी अपन ने command लगाई है उनका सीक्वेंस है, उनके सीक्वेंस को जो operating system होता है उसको उस अनुसार क्या कहते हैं, बैच फाइल्स कहते हैं, यानी command के सीक्वेंस को operating system में बैच फाइल्स कहा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, अब देखिए एक्सटर्नल command आ गई। अभी इंटरनल command के बारे में अपन चर्चा कर रहे थे, अब चर्चा कर लेते हैं एक्सटर्नल कमांड्स के बारे में। एक्सटर्नल command में क्या हो जाएगी, वह command जो यूजर के द्वारा एग्जीक्यूट की जाती है उन्हें अपन क्या कहते हैं, एक्सटर्नल command कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यूजर के द्वारा कौन सी command एग्जीक्यूट की जाती है तो एक्सटर्नल command हो जाएगा। पहली एक्सटर्नल command में आप देखिए एडिट command, इस command का यूज नई फाइल बनाने या पुरानी फाइल को एडिट करने के लिए किया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट दोस्तों, एट्रीब्यूट command या एट्रिब command, इस command का यूज किसी भी फाइल के एट्रीब्यूट को प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है, यानी आप जैसे ही आप A double T R I B command लिखेंगे तो जो फाइल होगी उनका एट्रीब्यूट को प्रदर्शित करने के लिए इस command का यूज़ किया जाता है। जैसे रीड फाइल होती है तो ये रीड फाइल की संख्या बता देगा, system फाइल की संख्या बता देगा, हिडन फाइल की संख्या बता देगा। अब दोस्तों मैं आपको थोड़ा dos में लेके चलता हूँ और वहाँ मैं आपको थोड़ा थोड़ा एग्जाम्पल के माध्यम से समझा देता हूँ। तो दोस्तों ये आपके सामने खुल चुका है dos का। इसे अपन क्या कहते हैं, ये पूरा प्रोग्राम जो है ये command बेस्ड प्रोग्राम है, यानी command के अनुसार ये पूरा प्रोग्राम चलता है, इसलिए अपन इसलिए इस, इसे क्या कहते हैं, command बेस्ड प्रोग्राम कहते हैं। और ये जो पूरा लिखा हुआ है इसे अपन क्या कहते हैं, प्रॉम्प्ट कहते हैं, ये इसे अपन टाइटल कहते हैं, ये आप जानते ही हैं सब कुछ। तो अब जैसे ही देखिए आप, मैं इसमें लिखता हूँ D A T E date और इंटर दबाता हूँ तो प्रेजेंट डेट आ जाएगी। और अपन को न्यू डेट डालनी है तो अपन न्यू डेट डाल सकते हैं, अपन को न्यू डेट नहीं डालनी है। तो जैसे ही मैं इंटर दबाता हूँ ये वापस आ गया। अब अपन को जैसे टाइम लिखना है तो T I M A time हो जाएगा और जैसे ही इंटर पे क्लिक करता हूँ तो ये इस अनुसार टाइम बता देगा। और यदि अपन को न्यू टाइम चेंज करना है तो आप अपन न्यू टाइम भी चेंज कर सकते हैं, मुझे न्यू टाइम चेंज नहीं करना है। नेक्स्ट दोस्तों, जैसे मैंने बताया था C D dot dot, C D dot dot मतलब क्या होता है, डायरेक्टरी में से, यानी ये इस डायरेक्टरी जो भी प्रमोद नाम की डायरेक्टरी है उससे ये हट जाएगा जैसे ही मैं इंटर पे क्लिक करूंगा। तो ये आप देखिए प्रमोद नाम की डायरेक्टरी से ये बाहर आ गया, सी डी डॉट डॉट का ये मतलब होता है। और जैसे मैंने आपको बताया था एम डी बता ही चुका हूँ, मेक डायरेक्टरी, रिमूव डायरेक्टरी के बारे में भी बता चुका हूँ। और ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट, जैसे ही आप इस पर जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आप उस अनुसार उसको समझ पाएंगे। तो दोस्तों ये मैंने ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके सामने रखे हैं। आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों, इसी के साथ साथ इसका पार्ट टू में जल्द से जल्द लाऊंगा। कुछ और फैक्ट्स रह गए हैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उसको मैं आपके सेकंड पार्ट में लाऊंगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें। कोई भी क्वेरी या प्रॉब्लम या सुझाव देना हो तो आप कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। और नए मेहमानों से विनती है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और सब्सक्राइब के बगल में आपको एक बेल आइकन दिखेगा उसे आप ज़रूर दबाएँ। जैसे ही आप दबाएंगे तो आपको ऐसा साइन आएगा और वो बेल आइकन दबा हुआ क्लिक देगा और जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा आप तक ये पूरा नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।